मैं गरिमा अग्रवाल आप सभी का वंदन करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ। आज हम बता रहे हैं कि कार्तिक महीने की पूर्णाहुति कैसे करी जाए। यदि आपने Kartik snan किया है तो यह आप जरूर करें। मंगसिर महीने की कृष्ण पक्ष की पड़वा यानी kartik purnima के अगले दिन सभी देवी देवताओं को विदा करें। कार्तिक नहाने वाले सभी स्त्री पुरुष जिन्होंने कार्तिक में शुरू से पूजा पाठ, दीप दान, परिक्रमा करी है, उन सबकी पूजन करके विदा करें। जैसे तुलसी जी को विदा करने के लिए आप तुलसी जी को दीपदान करें और उन्हें लाल चुंदड़ी ओढ़ाकर कुछ खाने की वस्तु और रुपए रखकर हाथ जोड़ें। इसी तरह पथवारी को विदा करने के लिए उनका पूजन करें, वस्त्र ओढ़ाएं, एक करवे में पताशे या मिश्री भर के लाल कपड़े से उसका मुंह बांधकर और दक्षिणा रखकर पथवारी जी को चढ़ाएं और हाथ जोड़ें। ऐसे ही पीपल, केले, कदम, आंवला सभी का पूजन करके वस्त्र प्रदान करें व दक्षिणा रखें। 21 दीपक तेल के भरकर सभी देवी देवताओं को जलाएं और हाथ जोड़कर विदा करें। सभी को कुछ न कुछ भेंट जरूर रखें। उसके बाद में कथा को भी जरूर विदा करें। एक महीने तक पंडित जी से कार्तिक महात्म सुना, उस कथा को वह सुनाने वाले पंडित जी को खाने पीने पहनने ओढ़ने बिछाने के वस्त्र देवे, वह दक्षिणा देकर तिलक राखी करके प्रणाम कर कर विदा करें और कहें, हमारा एक महीने का व्रत उपवास सुख शांति से हुआ, उसके लिए बहुत धन्यवाद। हमेशा हमारे घर में, परिवार में अन्न धन के भंडार भरे, सुख शांति बनी रहे। ऐसी सभी प्रार्थना भगवान से करें और सभी साथ बैठने वालों को, सभी साथ में पूजा करने वालों से माफ़ी मांगें और आपस में प्यार प्रेम रखें। पथवारी का बधावा गाते हुए घर आएं और घर आकर सभी बड़ों को प्रणाम करके आशीर्वाद लेवें। सुबह चावल मूंग की खिचड़ी या बाजरे की खिचड़ी बनाकर भगवान को भोग लगावें और किसी सुहागन ब्राह्मणी या बहन बेटी को सबसे पहले खाना खिलावें, उसे सुहाग की सामग्री व ब्लाउज पीस और दक्षिणा दें। कंवारी कन्या को जिमावें। उसके बाद सभी परिवारजनों को भोजन कराकर स्वयं भोजन करें। इस तरह कार्तिक महीने को विदा करके पूर्णाहुति दें।